पेड़ का दर्द। एक बार की बात है, एक छोटे से गाँव में एक बड़ा ही पुराना और विशाल पेड़ खड़ा था। यह पेड़ गाँव के सभी लोगों के लिए बड़ी बरकत था। लोग इसकी छाया में बैठकर आराम से बातें किया करते थे और यह पेड़ उनके लिए जीवन का हिस्सा बन चुका था। पेड़ की बातें गाँव में सभी के बीच में बहुत प्रसिद्ध थीं और वह अपने सुंदर पत्तियों से हमेशा हर किसी को आकर्षित करता रहता। लोग इसकी सेवा करते और इसके साथ कितनी भी छोटी छोटी मुश्किलें होती, पेड़ की साहसिकता और दृढ़ता से समाप्त हो जाती। एक दिन एक छोटा सा लड़का पेड़ के पास आया और उसकी छाया में बैठ गया। वह लड़का बहुत ही उदास और दुखी दिख रहा था। पेड़ ने उसके चेहरे की परेशानी देखकर पूछा, क्या बात है छोटा दोस्त, तुम इतने उदास क्यों हो? लड़का ने कहा, मेरे पिता की हालत बहुत खराब है और हमारे पास उसके इलाज के लिए पर्याप्त पैसे नहीं हैं। पेड़ ने लड़के की सुनी और उसकी परेशानी को समझा। यह पेड़ जानता था कि वह कैसे मदद कर सकता है, इसलिए वह अपने ब्रांच से अपने फलों की एक छोटी सी डिब्बी लेकर लड़के को दिया और कहा, इस डिब्बी में मेरे फल हैं, तुम इसे बेचकर अपने पिता के इलाज के लिए पैसे कमा सकते हो। लड़का बहुत खुश हुआ और वह पेड़ की मदद से फलों की डिब्बी बेचकर पैसे कमाने लगा। उसके पिता का इलाज हुआ और वे ठीक हो गए। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सहयोग और दया दृष्टि हमें दूसरों की मदद करने का रास्ता दिखा सकती है। पेड़ ने अपने संसारिक संपदा का उपयोग करके एक छोटे लड़के की जिंदगी को बदल दिया और हमें याद दिलाया कि हमें किसी की मदद करने का सुनहरा मौका हमेशा होता है।